हेलो फ्रेंड्स, यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको नवजात बच्चे की देखभाल कैसे करें, सबसे पहले मैं आपको ये बतलाना चाहता हूँ कि नवजात शिशु जन्म के समय लगभग तीन किलो पाँच सौ ग्राम का होना चाहिए और लंबाई उसकी एक फीट होना चाहिए। जन्म के ठीक छः महीने के बाद लगभग सात किलो होना चाहिए और लंबाई एक फीट तीन इंची होनी चाहिए और एक वर्ष में दस किलो का होना चाहिए और लंबाई एक फीट छः इंची होना चाहिए। बच्चे के जन्म से तीन माह तक की अवस्था तक प्रति सप्ताह शिशु के वजन में 120 ग्राम से 140 ग्राम तक वृद्धि होती है। छः माह तक शिशु अपने जन्म काल के वजन से दुगना वजन प्राप्त कर लेता है। वर्ष की आयु तक तीन गुना वजन प्राप्त कर लेता है तथा लंबाई प्रति माह आधा इंची एक वर्ष तक बढ़ती है। दूध भी बच्चे को उसके वजन के अनुसार चाहिए होता है। माँ का दूध शिशु के जन्म से छः जन्म से छः सौ से नौ सौ मिलीलीटर प्रतिदिन बनता है, जो माह छः माह तक रहता है। छः माह के बाद माँ का दूध में प्रति माह पचास से सत्तर मिलीलीटर दूध की कमी हो हो जाती है। यदि बच्चे का वजन तीन किलोग्राम है तो उसे करीब पाँच सौ मिलीलीटर दूध की आवश्यकता होती है, प्रतिदिन चाहिए होती है। शिशु का प्रति किलो करीब एक सौ सत्तर मिलीलीटर दूध की आवश्यकता होती है। छः माह के बाद माँ के दूध में कमी आने लगती है, अतः शिशु को छः माह के बाद बाहर के पूरक आहार देने पड़ते हैं। बाहर के पूरक आहार की शुरुआत दाल का पानी, गाय का दूध, उबला हुआ पानी, फलों का गुद्दा व जूस आदि दी जा सकती है। जब माँ बच्चे को स्तनपान कराती है तो एक बार के स्तनपान में करीब साठ से अस्सी मिलीलीटर दूध माँ के स्तनों द्वारा बाहर कर दिया जाता है। अतः माँ को चौबीस घंटे में स्तनपान नियमानुसार कराना चाहिए। जैसे कि यदि बच्चा एक माह का है तो उसे आठ से दस बार स्तनपान कराना चाहिए। एक से दो महीने के बीच नौ से दस बार कराना चाहिए। दो से तीन महीने के बीच आठ से नौ बार कराना चाहिए। तीन से चार महीने के बीच सात से आठ बार कराना चाहिए। चार से छः महीने के बीच छः से सात बार कराना चाहिए। छः से सात बार महीने में बीच पाँच से सात बार, सात से नौ महीने के बीच छः से छः से छः बार, नौ से बारह महीने के बीच उसे पाँच बार दूध पिलाना चाहिए और बारह महीने के बाद दो से तीन बार ही दूध पिलाना चाहिए, इससे ज़्यादा ना पिलाएँ, पान कराएँ और अपने बच्चों को हिष्ट पुष्ट रखने के समर्थ रहें। सभी बच्चे की माँ से अनुरोध है कि बच्चे को अपना दूध पिलाएँ, डिब्बे का दूध ना पिलाएँ। इस पर मैं एक फ़िल्म का डायलॉग का इस्तेमाल कर रहा हूँ। वो फ़िल्म अमिताभ बच्चन की है। वो फ़िल्म का नाम है मर्द। जो कि कोई कोई माई का दूध पिया हो तो सामने आओ। कोई नहीं, सब साले डब्बे का दूध पी पी के डब्बे हो गए हैं। अगला टिप्स जानने के लिए हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। Thank you.